क्या आप भी अपनी चोटी को मोटा करना चाहते हैं, बालों की डेंसिटी को बढ़ाना चाहते हैं, बन थोड़ा सा बड़ा करना चाहते हैं, चाहते हैं कि बालों में वो बाउंस आ जाए और जब भी ऑयलिंग करें तो वो टाट ना दिखे, चाहते हैं ना? तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। मैं इस चैनल पर आप सभी के साथ डेंसिटी को लेकर काफ़ी सारी वीडियो शेयर कर चुकी हूँ और सभी की सभी कारगर हैं। तो आज भी एक ऑप्शन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जो कि आपकी बॉडी में इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरीके से काम करने वाला है। तो आइए जानते हैं what all needs to be done for a moti choti. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। जैसा कि इंट्रोडक्शन में मैंने आप सभी से कहा कि आज मैं आपसे बात करने के लिए आई हूँ कि कैसे आप बहुत ही आसानी से अपने बालों की डेंसिटी पर काम कर सकते हैं, अपनी चोटी को मोटा कर सकते हैं और जो भी हेयर स्टाइल आप बनाना चाहते हैं वो मात्र अपने बालों से आप बना पाएंगे। इसके लिए आपको बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखना है, सुनना है, समझना है और फिर इसको जैसा बताया जा रहा है वैसा एग्जीक्यूट करना है। डेफिनेटली आप इसको बेटर ऑफ कर सकते हैं, अपने दिनचर्या के हिसाब से आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो यकीन मानिए आपके बालों की डेंसिटी बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी और आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो है आंवला पाउडर। अब मुझे इसके बारे में किसी से भी कुछ भी कहने की आवश्यकता नहीं है कि आंवला एक सुपर फूड है, एक ऐसा पदार्थ है जिसके अंदर सारे के सारे टेस्ट पाए जाते हैं। एक इतना खूबसूरत सुपर फूड है जो कि आपकी स्किन और आपके बाल दोनों के लिए काम कर सकता है। इसीलिए यहाँ पर मैंने पाउडर का इस्तेमाल किया है क्योंकि हम जो भी प्रक्रिया करने वाले हैं लगाने की भी और खाने की भी, वो पाउडर से बहुत आसानी से अचीव की जा सकती है। हाउएवर अगर आपके पास जूसेस अवेलेबल हैं इन चीज़ों के तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़े चम्मच आंवला पाउडर लिया है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको चाहिए वो है भृंगराज पाउडर। मैं एक सेपरेट वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि भृंगराज केशराज क्यों कहा जाता है, क्योंकि आपके बालों के लिए राजा का काम करता है और इसकी बहुत खूबसूरती के साथ देखभाल करता है। भृंगराज के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो ये एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज रखता है, जिसकी वजह से आपके स्कैल्प में कोई परेशानी नहीं होती और आपकी hair growth बहुत ही खूबसूरती से होती है। भृंगराज के बारे में अगर आप और पढ़ना चाहते हैं तो नीचे एक आर्टिकल में आपको you know link दे दूंगी, आप उसको पढ़ सकते हैं। तीसरी चीज़ जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और preity प्रेरणा के चैनल पर अभी तक मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया है, जो कि है ब्रह्मी पाउडर। आप ब्रह्मी का जो ड्राइड लीव्स होती हैं, रूट्स होती हैं, वो लेकर आ सकते हैं, आसानी से मिल जाती हैं।
और उसको पाउडर में तब्दील कर सकते हैं। ये मैंने घर पर ही पीसा है, इसलिए थोड़ा सा दरदरा पिसा है, एकदम पाउडर फॉर्म नहीं है। आप चाहें तो इसका पाउडर ऑर्डर कर सकते हैं, आप चाहें तो इसका जूस ऑर्डर कर सकते हैं, आप चाहें तो इसकी टैबलेट्स ऑर्डर कर सकते हैं। हर प्रकार से ये चीज़ें मार्केट में अवेलेबल हैं। वो सभी चीज़ें जो मैंने अपने लिए इस्तेमाल की हैं, अपने परिवार के लिए इस्तेमाल की हैं, उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। आप भी इनको अपने लिए ट्राई कर सकते हैं। तो एक कंटेनर में मैंने तीन बड़े चम्मच आंवला पाउडर, तीन बड़े चम्मच भृंगराज पाउडर और तीन बड़े चम्मच यही ब्रह्मी पाउडर लिया है। ब्रह्मी के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो ये hair growth को स्टिमुलेट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इन तीनों ही पाउडर्स को मैंने एक कंटेनर में लेने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि आसानी से ये you know एकसार हो जाएं और कभी ऐसा ना हो कि किसी भी स्कूप में कोई पोर्शन ज़्यादा कोई पोर्शन कम हो। तो अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद आप अच्छे से शेक कर लीजिए, चाहे मिक्स कर लीजिए, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। इसके बाद इसी मिक्सचर का एक बड़ा चम्मच आपको एक कंटेनर में लेना है और इसमें आपको लेना है हाफ ग्लास ऑफ वाटर, यानी कि आधा गिलास पानी। इसको आप अच्छे से मिला लीजिए और थोड़ी देर के लिए साइड रख दीजिए, क्योंकि जितने भी लम्प्स हैं, जितने भी दरदरे पीसेस पिसे हुए हैं, उन सभी को अच्छे से पानी एब्जॉर्ब करने दीजिए और पानी में अपनी सारी की सारी खूबसूरत प्रॉपर्टीज़ रिलीज़ करने दीजिए। जब ये अच्छे से दस पंद्रह मिनट के बाद बिल्कुल एकसार हो जाए, एक बहुत ही खूबसूरत सा तरल पदार्थ बन जाए, इसके बाद आपको एक कंटेनर लेना है जिस पर आपको छन्नी लेनी है और एक बहुत ही पतला सा कपड़ा लेना है, क्योंकि इसे हमें कपड़े से ही छानना पड़ेगा। ये पाउडर्स हैं, ये नॉर्मल छन्नी से नहीं छनेंगे, इसीलिए अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद आप छन्नी की मदद से, कपड़े की मदद से इसको अच्छे से छान लेंगे। प्लीज़ मेक श्योर कि कपड़े से छानने के बावजूद भी जो बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं वो नीचे आ जाते हैं, बट जस्ट डोंट वरी, वो इतने ज़्यादा दरदरे नहीं होंगे कि आपके गले में लगे या आप खा रहे हैं तो आपको परेशानी हो, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। छान लेने के बाद कपड़े में ये जो आपके पास बचा है, मैंने कपड़े को अच्छे से निचोड़ लिया था तो सारा का सारा पानी का कंटेंट हट गया है और सिर्फ यही तीनों पाउडर का ये गीला मिक्सचर रह गया है। इसको मैंने वापस उसी कटोरी में ले लिया है जिसमें ये बना था। और इसके बाद ये जो लिक्विड आपके पास बचा है ये एक सुपर फूड टॉनिक है। जी हाँ, ये आपके बालों की ग्रोथ के लिए एक ऐसा टॉनिक बनकर रेडी हुआ है कि आप हैरान हो जाएंगे कि मात्र कुछ दिन के कंजम्पशन से ही आपको बहुत सारे ब्यूटीफुल चीज़ें दिखने लगेंगी। जी हाँ, मैं आपको बताती हूँ। इसको आप एक कंटेनर में डाल लीजिए और रेफ्रिजरेशन के लिए रख दीजिए रेफ्रिजरेटर में। अगर आपके घर रेफ्रिजरेटर नहीं है तो आप पानी के कंटेनर में भी इसको रख सकते हैं ताकि एक हफ्ते तक आराम से ये आपके पास रह जाएगा।
और इसका सेवन आपको करना है। ये तो बहुत मुश्किल है। आ, तो फिर मैं उन लोगों को कहना चाहूँगी कि आप ब्रह्मी, भृंगराज और आंवला का अलग से जूस लेकर आ जाइए और इनको मिक्स करके रख लीजिए और इनका सेवन कर लीजिए। जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसे कीजिए, पर जब तक आप इस रेमेडी को कर रहे हैं मैं कहूँगी कि इसका कंजम्पशन आपके लिए मैजिक का काम कर सकता है। तो इन सुपर पाउडर्स से बने हुए इस सुपर टॉनिक का इस्तेमाल आपको करना है एवरी सिंगल डे। बहुत सारा नहीं, एक चम्मच इस मिक्सचर का आप लेंगे और हर दिन सुबह कंज्यूम करेंगे पोस्ट योर मील। खाना खा लेने के बाद आप इसको ले सकते हैं। अगर आप सुबह नहीं ले सकते हैं तो दिन के खाने के बाद ले लीजिए, नहीं तो रात के खाने के बाद ले लीजिए। खाने के बाद ही आप इसका कंजम्पशन कीजिए, कुछ देर रुककर और फिर सेवन कीजिए और आप देखेंगे कि आपके अंदर किसी भी डेफिशिएंसी की वजह से अगर डेंसिटी कम थी तो वो फिक्स होनी स्टार्ट हो चुकी है आपकी। इसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन के बारे में। टॉपिकल एप्लीकेशन कोई बहुत मुश्किल चीज़ नहीं है यहाँ पर। आपने जब अच्छे से इसको पानी से you know निचोड़ लिया था तो ये जो गीला पाउडर आपके पास रह गया था, इसी पाउडर में आपको लेना है एक बहुत ही खूबसूरत सा इंग्रेडिएंट जो कि है दो बड़े चम्मच रीठा पाउडर। अब आप सभी जानते हैं कि रीठा अपने आप में शैम्पू होता है, इसका कोई काम नहीं होता है। ये एक जेंटल वे में आपके बालों को अच्छे से वॉश ऑफ कर देता है। नेचुरल ऑयल, डस्ट, पोल्यूशन, जो भी चीज़ें आपके बालों में नहीं होनी चाहिए ये उनको वहाँ नहीं रहने देता। तो रीठा आप यहाँ पर ले लेंगे और पानी से धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक बहुत ही खूबसूरत सा तरल पेस्ट बना लेंगे। ये कितना भी तरल हो सकता है और कितना भी टाइटन हो सकता है, इसमें कोई परेशानी नहीं है। और आप बनाकर रख लेंगे। अब इससे आपको अपने बालों को वॉश करना है। नाउ परिवार के वो सभी लोग जिन्होंने रीठा का इस्तेमाल किया हुआ है और वो कंफर्टेबल नहीं है, भाई हमारे बाल तो उलझ गए थे, हमारे बालों में ग्रैन्यूल्स रह गए थे, हम कंफर्टेबल नहीं थे, हमारे बाल डल लगने लगे थे। फाइन, आप रीठा की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं दही का। जी हाँ, जो नॉर्मल दही हम खाते हैं उसका एक बड़ा चम्मच आप यहाँ ले सकते हैं। दही या रीठा, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं वो आप ले लीजिए। रीठा बहुत खूबसूरत शैम्पू है, आपको नॉर्मल शैम्पू की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी अगर आप एक बार कंफर्टेबल हो जाते हैं तो। अब आपकी मर्जी है आप किस विकल्प के साथ जाना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर रीठा का इस्तेमाल किया है जो कि एक ब्यूटीफुल शैम्पू है आपके बालों के लिए। अच्छे से इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके ऐड कीजिए और एक सुंदर सा हेयर शैम्पू बनाकर रख लीजिए। डन। अब आपका शैम्पू बनकर रेडी हो चुका है। जब भी आपको बाल धोने हैं, यहाँ पर मैंने ऑयलिंग नहीं कर रखी है, नेचुरल ऑयल मेरे बालों में आया हुआ है और मैंने अपने बालों को स्टेप नंबर वन अच्छे से सुलझा लिया है। देखिए इस प्रक्रिया में मैंने कहा कि कुछ लोग लिखते हैं कि हमारे बाल उलझ गए, ग्रैनुल्स रह गए, दिस एंड दैट. अगर आप सही तरीके से करेंगे तो कोई परेशानी आपको नहीं होगी और बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। आप अपने बालों को अच्छे से सुलझा लीजिए। एक बार बाल अच्छे से सुलझ गए तो इसके बाद ये जो पाउडरी सब्सटेंस हम अपने बालों में लगाने वाले हैं ये बालों को ज़्यादा उलझाएगा नहीं। ऑब्वियसली थोड़ा बहुत होगा लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होगा। तो आप अपने बालों को अच्छे से सुलझा लेने के बाद अपसाइड डाउन कर लीजिए और हाफ मग इज सफिशिएंट आपके बालों को भिगाने के लिए। वो जो आप बहुत सारा पानी डालते हैं ना, कभी आराम से इत्मीनान से रोक कर देखिए, खुद को देखिए क्या कर रहे हैं। आधे मग से ही आपके सारे बाल भीग जाते हैं, कितने भी लंबे क्यों ना हो। तो अच्छे से बालों को भिगा लेने के बाद इसी शैम्पू का इस्तेमाल करते हुए आप पूरे बालों में डाल लीजिए। हमें कॉन्सेंट्रेट करना है स्कैल्प पर, नीचे के बाल अपने आप धुल जाएंगे। अच्छे से स्कैल्प पर इसको मसाज कीजिए, बिल्कुल अच्छे से। बाल सुलझे हुए हैं, उलझाने के लिए नहीं करना है ऐसे घचड़ पचड़, जस्ट थोड़ा थोड़ा, जस्ट यू नो रुक रुक के और अच्छे से पूरे स्कैल्प को मसाज कर लीजिए। एंड इसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी करके डालिए और अच्छे से लेंस पर भी बहने दीजिए ताकि लेंस भी धुल जाए। समझ में आया? इतनी इंपॉर्टेंट और इतनी पोटेंट चीज़ें आप अपने बालों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं कि गलती की तो गुंजाइश ही नहीं है। आपके बालों में इतनी खूबसूरत शाइन आएगी, इतनी अमेजिंग शाइन आएगी कि आप हैरान रह जाएंगे। अच्छे से वॉश कर लेने के बाद अगर आप ऐसे कोई जन हैं जो घर पर रहते हैं, कोई परेशानी नहीं है, तो बालों को सूखने दीजिए और सूखने के बाद जैसे ही आप कंघी करेंगे जो बचे खुचे ग्रैन्यूल्स होंगे वो भी झड़ जाएंगे। हम तो ऑफिस जाते हैं, हम नहीं रुक सकते, हमें इमीडिएट रिजल्ट चाहिए, तो आप इस पूरे प्रोसीजर के बाद कोई भी हर्बल शैम्पू ले सकते हैं। देखिए, मैं सल्फेट वाला शैम्पू या कोई भी मार्केट बेस्ड शैम्पू यहाँ प्रिस्क्राइब नहीं करूँगी, क्योंकि पूरा का पूरा जो हमारा पर्पस है काम करने का वो नलिफाई हो जाता है अगर आप गलत शैम्पू यूज़ करते हैं। तो कोई भी हर्बल शैम्पू आप यहाँ ले लीजिए हल्का सा, ताकि बस वो ग्रैन्यूल्स हट जाएं और उससे आप अपने बालों को पीछे से वॉश कर लीजिए। And that's it, that's it. इसके बाद जब आपके बाल सूखेंगे तो पहले अटेम्प्ट में आपको लगेगा कि अरे वाह, बाल तो एकदम फूले फूले से अच्छे से लग रहे हैं। ये एक तो शैम्पू हुआ है ऑब्वियसली, इस वजह से अच्छे लग रहे हैं, लेकिन अगर आप इसको कंटिन्यूसली करते रहते हैं तो एक तो आपके बालों में किसी प्रकार का कोई डिपॉजिशन नहीं होता है जो शैम्पूज और केमिकल्स अदरवाइज आपके बालों में कर देते हैं, और आपके बालों में जो शाइन आती है, जो बाउंस आता है, हाँ इनिशियली आपको फ्रिज दिख सकता है, डेफिनेटली ये हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे आप इस चीज़ के लिए you know comfortable होते जाएंगे, अपने आप को अपने बालों को समझाते जाएंगे, तो आपके बाल भी आपको हेल्प ही करेंगे। और यकीन मानिए आपकी चोटी मोटी होने से कोई नहीं रोक सकता, मैं भी नहीं, कोई भी नहीं। और आप बहुत अच्छे रिजल्ट्स अचीव करेंगे अगर आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही फॉलो करते हैं तो। तो मेरे परिवार को समझ में आ चुका है कि टॉनिक हमें रोज़ पीना है और हेड वॉश के लिए हमें इस पाउडर का इस्तेमाल अपने बालों के लिए करना है। And we are good to go. Now अगर आप चाहते हैं कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलें, जल्दी रिजल्ट्स मिलें, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप किसी भी केमिकल ट्रीटमेंट का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इंक्लूडिंग योर शैम्पूज। जी हाँ, आपको क्लैरिफाइंग शैम्पूज का इस्तेमाल नहीं करना है, इंक्लूडिंग योर डाइज एंड काली मेहंदी and whatever you do, बिल्कुल भी नहीं। आप लोगों को अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अगर अंदर से हाइड्रेटेड रखेंगे ना तो बाहर से वो फ्रिज और डिहाइड्रेशन बालों में आएगी ही नहीं। इसीलिए please have lots and lots of water.
No heat and no over styling of the hair. हम लोग ऐसे ऐसे हेयर स्टाइल बनाते हैं ना खींच खींच के कि जड़ें परेशान हो जाती हैं, इसीलिए नो एक्सेस हेयर स्टाइलिंग और हीट तो बिल्कुल अप्लाई नहीं करनी जब तक कि आप अपनी वो जो डेंसिटी चाहते हैं वो अचीव ना कर लें। अगेन, इन दोनों ही चीज़ों के साथ आपको अपने बालों में कम से कम हफ्ते में दो बार ऑयलिंग करनी है। आप जिस ऑयल के लिए कंफर्टेबल हैं, सरसों का तेल, नारियल का तेल, सेसमे ऑयल, जिस ऑयल के लिए आप कंफर्टेबल हैं वो ऑयल आप लगाइए एंड देन शैम्पू कीजिए। शैम्पू अगर आप ऑयल लगाने के बाद करते हैं ये वाला शैम्पू तो शायद ऑयल ना निकले, इसलिए आप थोड़ा सा पीछे से हर्बल शैम्पू अवश्य कीजिएगा। अगर आपने बाहर से एक्सटर्नल ऑयलिंग कर रखी है, अगर नॉर्मली कर रहे हैं तब तो कोई परेशानी नहीं है, बाल बहुत अच्छे से साफ होंगे और एकदम लहरा जाएंगे, अपनी एक्चुअल जो भी उनकी पोजीशन है वहां तक वो आ जाएंगे for sure. Answering few questions around the remedy, क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? बच्चों के लिए topical application is just amazing, आराम से कीजिए। टॉनिक मैं नहीं बोलूँगी कि आप उनको दें, क्योंकि अगर उनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग नहीं है तो एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चीज़ हो सकती है, तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके तीनों का ब्लेंड ना दें, सिर्फ आंवला एक बार कंजम्पशन के लिए देकर देखें, तो धीरे धीरे अगर उनकी बॉडी स्ट्रांग होगी तो वो ये डिकॉक्शन भी ले पाएगी, but initially I would not suggest, तो go slow with the children. क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स हैं? हल्का सा फ्रिज आपको दिख सकता है, थोड़े बहुत ग्रैन्यूल्स धोने के बाद दिख सकते हैं, इसके अलावा कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप आराम से इत्मीनान से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं? जो टॉनिक आपने बनाया है प्लीज़ रेफ्रिजरेट कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि you know फिर दिमाग में टेंशन रहती है ख़राब तो नहीं हो गया, अरे स्मेल आ गई, अरे दिस एंड दैट, तो रेफ्रिजरेट करके रखेंगे तो कोई टेंशन नहीं होगा। शैम्पू बना के रखना चाहते हैं तो आई वुड नॉट सजेस्ट, हर बार फ्रेश बनाइए, क्योंकि जब ड्राइड पाउडर को पानी मिलता है ना तो उसी समय उसके अंदर जो ब्यूटीफुल चेंजेस आते हैं वो हेड वॉश और जो आप बना कर रखेंगे उसका हेड वॉश में बहुत डिफरेंस होता है। तो एक बार कुछ समय की बात है, ऐसा तो है नहीं, आप 21 डेज ट्राई कीजिए और फिर देखिए आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और कोई भी टेंशन वाली बात आपको नहीं होगी। मैं तो हफ्ते में 3 बार सर धोता हूँ या धोती हूँ, तो क्या हम 3 बार इसी एप्लीकेशन को करें? जी बिल्कुल करिए, कोई टेंशन नहीं है। ज़रूरी थोड़ी ना है कि हर बार आपको डिकॉक्शन बनाना है, टॉनिक निकालना है। आप सीधा घोलिए जो भी चीज़ें मिलानी है और सीधा शैम्पू कर लीजिए, नो वरीज एट ऑल। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति समझ में आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके बारे में पढ़िए, समझिए और फिर देखिए कि ये कितनी ताकतवर है। आप खुद आके लिखेंगे कि वाह प्रेरणा क्या बात बताई है। Do try it out for yourself. और जब आपकी चोटी मोटी हो जाए तो वापस आके हमें अवश्य बताइएगा और परिवार के बाकी लोगों को भी कॉन्फिडेंस दीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और preity prerna की वेबसाइट preity prerna डॉट कॉम पर जाकर जरूर चेकआउट कीजिए और मुझे भी बताइए आपको कैसी लगी।